अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए. सबस्क्रा इमार भेजिए concerns फिर जरूर को ये वि trip. These tribes are the pride of the Indian forest Symbols of our proud ecological heritage The majestic growl of dominance and defence The tiger झाल झाल पупते हम खख़ूश्या उтовभ हैं झाल्यदे तूरूश्यार्गें फृट्ड़नेज़्िया जो धे रखेढ। centrwen ठो लो चब हो Deutsch झाल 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 The tiger is the cat one of the biggest ones there are They are calm and quiet, a big part of this world And as we see today, the tigers disappear We need the tigers now, keep them going strong Stop the killing, stop the pooching, keep the poochie night And throw in front of the tigers, then we blow in front of the tigers Memories and features Tigers are the biggest cats there are around Tigers now are almost extinct and we can see them Tigers are the biggest cats there are around Tigers now are almost extinct and we can see them Stop the killing, stop the pooching, keep the poochie light and grow in Let's control the tigers, then we can see them We can see them, save them, slow them Stop the killing, stop the poochie, keep the poochie light and grow in throw in front of the tigers, then we blow in front of the tigers Our memory is a victory, save them, save them, slow them तिनने दून के मिलड़ पमसी केले ere batch of the अब कीविभूर या में सेटाया हुछ अफ मेरे बारे में अख़बर में घ्राफ शाब देते हैं तुके कि मेरे बारे में घ्राफ सिद्केशा नॉक्तफ अभी है आपको सर्व हाँ थापर जी आईए बैठिए थांकिए सर्व अहाँ थापर जी देखिए घर का बातों पर चर्चा के लिए समय नहीं है मेरे पास फटाफट बोलिया आप ये घर की बात नहीं है सच्टिव जी अच्छा तो ठीक है मैं अब से 10 मिनिट का समय आपको देता हूँ बोलिया आप कहिए आपका समय बीता जा रहा है और बीता हुआ समय कभी वापस नहीं आता और टाइगर भी क्या? क्या कहा आपने? हाँ ठीक सुना आपने जैसे कभी भी ये समय वापस नहीं आएगा वैसे ही विलुप्त के कगार में पहुँच चुका ये बाग कभी वापस नहीं आएगा पूरा बाग बचावर्ष घोसित कर दिया था परचार परसार टीवी चैनल्स के माध्यम से खूब देखा था आपका ये परजेक्ट और हमारी सरकार ने इस परजेक्ट में पूरे करोड़ रुपे खर्च कर दिये मगर इससे कितना फाइदा हुआ मतलब वाइल लाइफ रिसर्च वर्क जो हमने आपको भेजा था वो तो आपने पढ़ा ही होगा न हुम फिर कर फिर वही बात था पर अरे मैंने सब पढ़ा है मेरी मिनिस्ट्री का काम सिर्फ बाग बचाना नहीं है और सच कहूं आपको इस मामले में मैंने जरूरत से ज़्यादा वग दिया है आप लोगों को पर सचाई ये भी है सर कि अगर हमें इस मामले में अच्छे नतीजों की उम्मीद है तो हमें और भी मुस्तेदी से काम करना पड़ेगा सर था पर जी सायद आपको मालूम नहीं कि इस कुर्सी में सिर्फ 6 महीने बैटने के लिए 6 साल मेहनत करनी पड़ती है और उसके बाद के 6 महीने उसको मजबूत बनाने में गुजर जाते है अब आपकी तरह 100 लोग रोज यहां अलग-अलग परेसानी लेकर आते हैं भाई मैं सबको खुष तो नहीं रख सकता ना आखिर यह कुर्सी भी तो बचानी है भाई टाइगर्स के मामले में हमारी गवर्मेंट और एजनसी जितना कर सकती थी उससे ज्यादा कर चुकी है देखिए आप इस मामले में जितना परेसान है उतने हम भी हैं हमारी सरकार ने कई नई पॉलिसीज तैयार की हैं अगले बजट में इसके लिए और भी पैसा आजाए सर मैंने अपनी सर्विसेज के दौरान बहुत सारे जुशीले मिनिस्टर्स देखे हैं जिनका कारेकाल समाप्त होते ही सभी पॉलिसीज बंद हो जाती हैं और नए मिनिस्टर्स दूसरी पार्टी की पॉलिसीज में बिलकुल भी इंट्रेस्ट नहीं लेते बदकिस्मती से इसी को राजनीती कहते हैं थापर साथ मगर सर इसका खाम्याजा हम क्यों भुकते हैं हाँ वो भी ठीक कहते हैं आप सर इस बारे में आप जो भी पॉलिसीज इंप्लिमेंट करना चाहते हैं वो अपने कारेकाल के रहते हुए क्यों नहीं पूरा कर देते सर थापर जी राजनीती छोटी मोटी चीज नहीं है थापर जी सिर्फ बाग बचाने से ना देश मजबूत होगा और ना ही एक कुरसी सर लाखों लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ कुरसी संभालते हैं लेकिन एक कोई ऐसा होता है जो पूरे देश को संभालता है जिसे हम भूल नहीं पाते जो हमेशा हमारे दिलों में जिन्दा रहता है यार गेतर एक बात बता इस जंगल में भाग भाग तो नीया na मुझे कैसे मालूम होगा यार कैसी बात कर रहा है यार है 6 साल से वानवी भाग में नोकरी कर रहा है और तुझे नहीं मालूम अब छे साल की नोकरी में तीन साल तो नैशनल पार्क में निकल गए और दो साल ओफिस में बैठा रहे गया अब एक ही साल हुआ मुझे जंगल में आयो अरे यार खर छोड़िये सब अच्छा एक बात बता दू मुझे मैं क्या पूछ रहा तो तुछ से कि तुने यार बाग देखा है कभी जंदा हाँ देखाया यार कहां अरे बच्पन में श्कूल की तरफ से पिकनिक में गुवाने ले गए थे तब देखा था खिडिया घर में यार चिडिया घर कैसी बखवास कर रहा है यार मेरे कहने का अब है कि तुने कभी जंदा बाग अपने सामने देखाया यार नहीं देखाया अब तो गाड कह रहा था साब अभी अभी आँ से दो बाग उत्रे आपने उनके साइटिंग मिस्कर दी अब आगल है किया हुआ अब अब आगल है किया हुआ हच्परा तो मुझ पर अब नैशनल पार्क में गार्ड को खास ट्रेनिंग दी जाती है बई जो भी टूरिस्स वहां गूमने आता है तो गार्ड कहता है आप पांच मिनट लेट आये अभी अभी बाग यहां से निखला ये रहे उसके पाउं के निचान थू भी यार पागल है हाँ मंघे तो तो कह रहा था यहां बग नहीं है मैं भी तो इसी विषवत पर आता चुपकर आजा निकल लेते हैं आजा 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 कशाशा अँद करें व्यूर्योंग गॉर्योंग वेल्म वेल्किया उफ। भाड़ यंग मैंडों अज्णक्राइब व कहा थे था हुआ जोपी एफ जब में एफ इक कोको थे लुड़प्स रख जो रवे, बोट ले पिर बदेश्यों पूस्थ is that a tiger poaching by now? but to me , if you plan a war against poaching then the game is different like.. we will have to bring all poachers into our zone and fight but how.. a plan is better implemented than the said Namaste आजकल नीन बहुत आ रही है डॉक्टर बोलता है सुगर का लेबल बिगड़ गया है अरे चिलका दो चाय ले आना भई हाँ बोल क्या बात है क्या ख़बर भेजिये बाबुलाल ने काम बहुत बड़ा है पैसों की चिंता मन करना इसी की तो चिंता है और तू कौन होता है कौन होता है तू मुझे बताने वाला कि मैं चिंता करूँ या नहीं करूँ सीधे सीधे बता ये हिंदी पिक्चर के डायलाग मत पता मुझे कौन सा काम कौन सा काम बे हसुन अगर ड्रक्स वाला मामला है तो किसी और को देख ले ये मेरा काम नहीं समझाए मुझे आईगर की ज़रूरत है बस इतना ही काम है तो निकल ले बावुलाल का दिमाग खरुचता हूं नाजाने किस को भेज देता है आपने बाप का सरसाल समझ के अरे बावुलाल तेरा देमाग खराव गया क्या अरे ये किस जोकर को भेज़ दिया तुने मेरे पास मुझसे बोलता है कि ताइगर चाहिए ताइगर अभे का मैंने ताइगर की दुकान खोल रुखे क्या अरे बावुलाल से चालीस बोला हां अच्छा तेमान इतना बढ़ किया के चार दिन में आपकी यूशल रूट से लासा पोइं तक वहां का अड्रस और आत्मी का नाम इसमें लिका है बावुलाल को पहले ही बीस लेक अड्वेंट्स दिया है माल तायार होने पर इस नंबर पर फोन करना तो बात पकी है बीस काम होने के बाद पीस हाँ हाँ ह पालला की बात टाइगर की है टाइगर? अरे क्या बात करते हैं कालडा सहाव कैसे होगा ये काम? और बहुत रिस्क है इस काम में पूरे मुल्कोंने इस वक टाइगर पे नजर रखी है पकड़े गए तो जमानत भी नहीं होगी हाँ, हाथे के दात और चीते के खाल की बात होती, तो हो जाता इस पूरे मामले में बहुत गरवड़ है अगर इस काम के 40 लाख मिल जाएं तो 40 लाख? टिमांड बहुत बढ़ गया है बाबू लाल का 20 लाख रुपए एडवांस मिल चुका है ये लो, एक लाख रुपए एडवांस ज़्यादा सोचने का नहीं माल का इंतिजाम हो जाना चाहिए बाकी मैं समझाल लूँगा कालरा जी, डाम इतना माजिब है तो मैं मना नहीं कर सकता पर कालरा, हम नहीं करेंगे तो कोई और करेगा चालीस लाग का सवाल है, चालीस लाग का ठीक है कालरा जी आप पर माल कब तक चाहिए ऐसी कोई डैड लाइन नहीं है जितनी जल्दी माल लाओगे उतनी जल्दी दाम पाओगे तो ठीक है मैं जल्द से जल्द अपने काम को अंजाम देता हूँ अरे माल पहुच जाएगा अरे बाबू है शिवा कम सिट एक सौधा हुआ है एक दम धासु काम बस टाइम पर डिलेवरी होनी चाहिए बुल्दार से ज्यादा टाइगर की डिमांड है चीनियों को टाइगर बहुत सुंदर लगते हैं जैसे जैसे टाइगर बचावा अंदोलन बढ़ता जाएगा ठीक उसी तरह चीनियों के अंदर इसके डिमांड बढ़ती जाएगी ए शिवा पनाना पैगिया एक टाइगर दो गुल्दार के डिलिवरी हो जानी चाहिए इस महिने के आखिर तक तुमारा क्या अंदाजा है ये सौदा कितने का होगा चालीस लाग का सौदा है एक महिने में 25 लाग से उठकर 40 लाग चल गया है ऐसा दूसरा कौन सा धंदा है जिसमें इतना दूरना मुनाफ़ा है मैं क्या बोल रहा था कि शिकार करना तो बड़ी दूर की बात है बाग को मारना ही ना मुम्किन है जिधर देखो, सेदर टाइगर का नारा लगा है, टिवी पर, सिनिमा घरों पर, दिवारों पर, जहां देखो, हुआ भाग की तस्वीर दिखाई देती है जितना बड़ा सौधा, उतना बड़ा मुनाफा अब तक तो शिकारी भी अपना अलग बसेरा ढून चुका होगा, कोई दूद वाला, चोकिदार या नाई बन गया होगा मुझे हाँ ना करना बिल्कुल पसंद नहीं है, मेरा टाइम बहुत बेशकिमती है ये काम करो, अपने पैसे ले लो, नहीं तो मैं किसी दूसरे को देखता हूँ ये बात तो पक्किया है कि एक महिने में गाम नगर के अंदर एक टाइगर तो जरूर मरेगा, ये कोई टाल नहीं सकता अब इसका फाइदा कौन उठाता है, ये तुभारे हाथ में है सोच लो, नहीं तो गाली छूड़ जाएगी बात वहाँ बात आता हूँ अगर ये सोदा हाथ से निकल गया, तो समझो कि हमारी डिल जो सिद्धाच साथ है, वो भी खत पहुँ जाएगी ये मामला पैसों का नहीं है साब, आज बच्चा बच्चा ये जानता है कि बात का शिकार करना जुर्म है डिपार्टमेंट वालों की कड़ी नजर 24 घंटे हम पे है आज चुहे और कवों के अलावा, सारे जानवरों का शिकार करना गयर कानूनी है या, वाल तु बाते छोड़, सीधे सीधे बता कि बाग की सेरिया में मिलेगा मेरे खयाल से राम नगर का इलागा ठीक होगा साब क्योंकि बाकी सारे रास्तों पर कड़ी निगरानी होती है मतलब तुझ से एक काम नहीं हो सकता अरे नहीं साब, राम नगर में राम थापा ही है जो कुछ कर सकता है क्योंकि वही इकलौता है जो जंगल का चपपा चपपा जानता है और उसके लिए ये बाएंहात का खेल है आपको उससे बात करनी चाहिए लेकिन एक बात का खयार रखना साब वो नया डी एफो बहुत खतरनाक है उससे बचके रहीगा अरे बाव देखे हैं अराम से बाष देखे हैं असे डी आफो को जब नए नए आते हैं तो अपनी हीरोगिरी दिखाते हैं लेकिन कुछ ताइम के बाद अपने अपकात में आ जाते हैं जहां तेरी ये नजर है मेरी जा मुझे खबर है जंगली कपड़ा जंगली कपड़ा तो आपको महगा पड़ेगा साहब माफ करना क्या आपकी इतनी हैसियत है कितना लोगे दिखाने के बीस हजार और माल पसंद आया तो फिर आगे बात करेंगे साब चाड़ के पैसे कितना हुआ बीस हजार बाबुजी धीरे चलना प्यार में जरा संफलना बड़े थोखे आये साब आये आये चलिए चलिए आकको बहुत बढ़े माल दिखाता हूँ आये साब आये बैठिए का का नमस्ते कैसे हो खन्दूली सब ठीक ठाक है वreated है बार बार देखो हजार बार देखो जिन देखने की चीज़ है हमारा दिल रुबा जाने ओ देखिये सम, देखिए बहुत बढ़ीया माल है साब इस से बढ़ीया माल आपको कही नहीं रिगा साब बहुत बढ़िया है देखे साहग सब्हूरे है यह इस वड़िया माल ही मिलेगा आपको नहीं भी ढूनण लो जहां भी जाओगे हमें ही पाऊगे अरे साहब बेकार कोशिश कर रहे हैं आप, अरे सुनिये तो, अरे इसका थोड़ी ना कोई शोरूम है, साहब, साहब, अरे साहब सुनिये तो, अरे बोलाना नहीं चाहिए, तेरा मल कुछ खास नहीं है, मैं कई और डूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरू इस पूरे इलाके में उच्छ से बढ़िया माल कोई नहीं दे पाएगा आपको आए साब इस तरफ से आए साब आपको दिखाता हूँ चलिए आप देखकर खुश हो जाएंगे साब चलकर अंदर देखिए बहुत बढ़िया माल है आए अब दिखाता हूँ आपको एकदम बढ़िया माल अगर पसंद ना आए ना तो मिरे नाम का कुट्ता पाल लेना देखिए साथ कितना बढ़िया माल है देखिए ये देखिए दिल तक देखो दिल तक देखो दिल देखो जी अर दिल लिने वलो दिल देना सीखो जी ये देखिए एकदम बढ़िया माला और इससे भी बढ़िया माला को दिखाता है सर से लेकर पाँव तलक हाथ से लेकर उंगली तक मैंने बाग दिया तुने बाग लिया देखिए ये है खुदा का डिजाइनर कलेक्शन है न बडिया जी है न अच्छा तो अड़ोटाइस क्यों नहीं करते हो अच्छा है हांस अच्छा है अङूह एहुआ कर दो अच्छाल अच्छाल लुफबल अच्छाल मैं अच्छा नुबुचिस्पूम गुझा अच्छाल तो किस थोड़िगे एंदू अच्छान हो इस अच्छाल आचाल एंद वी जियुआ प्रेस प्रेस कोंफरें इस नोग और बाइग कृतिसिसम इस ज़स्टे से पुछीर तरह कोशिजों के बावजुद भी जानरों के अवे शिकार और उनके अंगों की तसक्री अपक रूक क्यो निपारी है। We can't counter the poaching in a few days. The government is committed in protecting our forest. You can see the results, very soon. Sir, क्या पकडे गए तसकरूं का इस खिकार से कोई संबंध है? Sorry, out of the seized material, only two are original and rush is fake. So, please don't mix up the things with this issue. अरे क्यों परेशान हो रहे हो भाई? आज महाराज शिकार पर निकले हैं। चलिए ठीक है आज हम भी देखते हैं महाराज का शिकार. इसके जए या, जए ठीक है किया डह है। ऐल विटा थापा. आउज तुनो क बाद बाद। महाराज का है. कहाराल है। और देखिए यहां जो जड़ो मेरा हाथ और जूमने खूड़ों करें आद्धन आपिन आफ में गया हुझा करें हाद्ट घिपने आम जबादने खीज खराब अगा आपका है जंगल है मनम जंगल पारक्त नहीं है जो तेल तेल कर फोटो हिछ रही है अप अरी जो वाग का फोटो खींच रही थी आप थोड़ी दिर हमको और हो जाता ना तो वाग आपको फोटो खींच देता है कारे अगाइट बने हो तुम हाँ उठा के चले आप तो शेयुलों को पिक्रिंग बनाने पहरे जान तो लो जंगल काउन चीज है कौन था वो मैडम वो राम थापा था एक बहुत बड़ा सिकारी पर अब उसने वो सब छोड़ दिया है किसी और काम की तलास में लेकिन मैडम वो जानवरों की बोली जानता है उनसे बाते करता है बड़ा अलग तरीके का आदमी है मैडम कसू tejण बै networks today so I'm doing a project on Tiger poaching and its socio economic implications and some place Why, such a rare or rather strange topic I'm a wildlife buff right from my childhood days so eventually I took up this project it being my passion since school Good I am about to dashboard for a field visit It's based on your topic like informing villagers on a possible poaching 120 002 002 002 001 до 2010 अ कर दो आझ जोडोन झांना, प्रणोन में हो खालोन. कर दो खालोने सेल्द का एक तरम, जोगा है। यह सामने सेड़! यह लड़की चल जाए आसे चल लड़को तो आप फिर से आगे उस शेतान को बचाने चमेली सारे जनवर जन्म से आदमखोर नहीं होते हम इंसान उन्हें आदमखोर बनाते अरे आपका तो कुछ बिगड़ा नहीं न साहब खोया तो मैंने है ना जब खुद पर पड़ती है तब समझ में आता है समझने की कोशिश करो चमेली ओ एक खास सा था अरे मुझे कुछ नहीं समझना है साहब ठक चुकी हो मैं यह सब सुन-चुनके तो फिर मेरी मा का खुनी कैसा है साहब और कितने दिन बचाओगे उसे उसका अन तो निष्षित है God, why is she being so weird and rude? She is a victim of man and man conflict. Her mother was killed by a tiger God, why is she? आपकुषार यार यार यहाँ ओध पार यार यहाँ अ वख पुषा यहाँ वार हुआ यहाँ साथ, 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 कतम कर दो उसे, उड़ा दो साथ, उड़ा दो, साथ, देखो ना साथ, देखो ना, उसने मेरी माँ को मुझ से छीन लिया है, साथ, देखो ना साथ, अब और कितने सबूच चाहिए आप लोग को, और कितने सबूच चाहिए, अरे, कितने सालों से तो हम कहते हैं, आप एकी सुनते ही नहीं, अ उससे मेरी माँ तो वापस नहीं आएगी ना साफ। इसे मेरा कर से चार मोथ हो चुकी हैं, कुछ तो करिये साफ। हमने एमपी साव से बात की है, जल्दी आपको उससे खतम करने का और अचाइगा। अमारी तो पुरी जिंदगी जंगल पनेरबरे साब है अब तो कुछ कर नहीं होगा अब तो कुछ करना ही होगा मिनिस्टर जी का ओडर आप तक पहुष्टे होंगे अब तक पहुष्टे होगा अब तक पुष्टे होगा That decision making was harsh and rude Finally, the order was issued to trap and relocate the tiger We caught him one night and he is still captive at the zoo Actually, we are forced into doing this cruelty and in fact can't be biased to either side man or animal You wanna see him? Yeah, I'd love to Oh my god Now this tiger can no longer roll around the forest and create its natural turtle It will be captive for rest of its life Can't we do anything about it? Yes, with proper government support we can rescue and rehabilitate such animals क्या होआ क्या व्याई य्यादिते क्या है? ताहर पंचर होगे सब जंगल में किस to engine? टूनिस्ट है आगरा से है हम सीतावन गुमने खुमने आए चलो बचिए यार ना.. थापा.. रो थापा.. थापा.. कई भाई.. कई भाई.. का वाई.. भाई.. मुझा.. अभीड से कुछ लिए.. इसने अपने लिये इस दो जो निए.. पोझ रहा प्राव भूदी सतो.. विश्दया प्राव.. ंभीड से कथा.. का बोल यहा.. तेरा रिता बेता चौर निखला.. चुप रहो तुम एक तो वैसे ही जिन्दिगी में इतना परेशानियों उपर से दुनिया भर में इज्जद उतार रहो हमारी बहुत भूग लगी थी बाबा दो दिनों से घर में कुछ खाने को भी नहीं है और ना ही हमें कोई काम दे रहा है अब तो भीक मानने के सिवाई कोई चारा नहीं बचा स्थाइब कार विए में अधिये सुप और में इतना परेशा की बाबाबाबाने के स्थाइब कार भीक माने के सिवाई नहीं हमारी वकत में बाबाबाने कार रहा है कि खाने का इंतिजाम कैसे हुआ कहीं काम मिला है क्या हाँ कैसा काम चोरी का हाँ अरे सुनो भाई यह राम थापा किदे रहता है वहाँ पर वो घर है उसका अच्छा थापा अरे ओ थापा नमस्त माफ करना साब हम पैचाने नहीं हमने आपके बारे में बहुत कुछ सुना है थापा सब मैं समझाने अरे हमें तुछ से कुछ काम है अरे तुछ सब अंदर आई ना नहीं नहीं रहने दो हमें कुछ बिजनस के बारे में बात करनी है कहीं बाहर चलें हमें बिल्ली चाहिए थापा हम समझा नहीं साब बिल्ली बड़ी बिल्ली बिक कैट टाइगर हमें खबर मिली है कि राम नगर में एक तुमी हो जो इस काम में हमारी मदद कर सकते हो राम नगर में अकेले जो एक बाग बचा है उसका काम निप्टाना है यह लो दो हजार रुपए एडवांस बाकी काम खतम होने के बाद पहले यह बता कि काम कब तक हो जाएगा माफ करना साब हम यह काम नहीं कर सकते क्यों? पैसे कम है क्या? अबे क्यों पैसे कम है? तो यह बताओ कितिने लोग है साब बात पैसों की नहीं है अचकल दुनिया में पैसों से ही हिज़त खरीदी जाती है थापा पैसों से हमारे बच्चे हमें ही देखकर बड़े होते हैं साब अगर हमी गयर कानूनी काम करेंगे तो बच्चे भी बड़े होकर मुझनी ही बनेंगे साब इसलिए हमने एक काम छोड़ दिया पैसों की तो हमें जरूरत है लेकिन इस तरह नहीं करेंगे अरे अब क्या करेंगे? चिट्थी लिखते हैं पर किसको भाई? बाग को बाग को उसको यह बताते हैं कि हम कितनी मुसिवद में ताकि वो खुद आजा और अमारी मदद करें ऐसा हो सकता है क्या? तूने दस्वी पास की थी ना? हाँ की है? तो यह भी हो सकता है भाग भी पढ़ना जानता है अरे शिव पिल्सी नार को और क्या सकता हिस्क भाग लाग है यह भाग है यह भाग है प्रवघक वेताश तार वश उ सकता हिस्को भाग लग झे बानता है कर दो, कर दो! करें वहांओा। कर दो जो जमेली तू इतनी रात गए तू यहां क्या कर रही है तुमने मुझे बचाया क्यों बाबा यह तो मेरा फर्ज था क्या सोच रही है चमेली तुझे पता है तूने कितना बड़ा जुर्म किया है हाँ मैंने कातिल से बदला लेने की कोशिश की क्या बखवा से यह सब चमेली तुम्हें क्या लगता है क्या बाग ने सोच समझ कर तुम्हारी मा को तुमसे चीना है नहीं बलकि हमने खुद ही उनके इलाके में घुसपैट करके यह मुसीबत मोल ली है अरे बेटी आज हम उस खुद्रत के खिलाफ लड़ रहे हैं जिसने हमें जनम दिया है जानती हो क्यों लालच यह खुद्रत हम सभी को अपनी जुरूरते पूरी करने के लिए चीज़ें देती है लालच पूरी करने के लिए नहीं तुम्हें मालूम है हमारी संस्कृती में हमेशा से प्रक्रिती और जानवरों की पूजा की जाती है यह सच है के इस धर्ती पे पेड़, पौदे, पहाड, पानी, जंगल, जानवर जो कुछ भी है उन सब पर हमने हमला बोल दिया है तुम्हारी मा की मौत भी इन हमलों का ही नतीज़ा थी तुमने जिस जानवर को जहर देने की कोशिश की वो हमारी देवी है हमारी परमपरा में एक विश्वास है कि जब कोई इनसान किसी घने जंगल के बीच किसी मुसीबत में फस जाता है और बाग को याद करता है तो वो बाग उसकी मदद के लिए ज़रूर आता है बस करो बाबा बस करो बहुत सुन चुके हूँ तुमारी यह सब कहानिया यह सब कहानिया किताबों में होती है हकीकत में नहीं वैसे तो हमारे धर्म में राम कृष्ण विश्व के अफ्तार जैसे कहानिया भी है ना जो इंसान को मुसीबत से बचाने आते हैं क्या आज तक किसी ने भी यह राम क्रिशन विश्लू को देखा है सब कहानिया हैं बाबा कहानिया पता नहीं काकी को क्या हो गया वो खेट में काम कर रही थी ना अचानक भी होशो के गिर गई वो वो पास वाला दबा काना है ना पहले आमबा लेके गए फिर उनकी आलब में गड़ने लगी तो हम यहां लेकर आए पता नहीं रॉक्तर ने क्या कहा होगा चलो सब कैसी तो बेदेगी नॉर्मल अटाइक है अपंडी साइटिस का अचा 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 और हालत बहुत खराब है सरजरी की जरुद पड़ेगी बड़े होस्पिटल ले जाओ पंद्रा जार उपए खर्चाएगा मुसिबत में मदद करने वाला कोई नहीं होता यह इमानदारी शराफत कुछ काम नहीं आते यह तुनिया पैसो के धंपर चलती है था पाँ पैसो के धंपर वैसे तु पैसो के टेंशन मदले ना विलकुल लें 20,000 अच्छा यह 25 अच्छा यह दिल पकी हाँ 2000 रुपए एडवान्स अदर रक्ले हाँ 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 मिरा दिलने गवाँ कोई छेल छबीला बाकासा है मेरा दिल ने गया कोई छेल छबीला बाकासा लड़ गए नैन लुट गया चैन जुल मीन ऐसे लूटा रैद मैं तडप की है मेरा दिल ने गया कोई छेल छबीला बाकासा मैंने कहा ना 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 बेदर दी एक न माना जीन के हिले बया जा है मेरा दिल ने गया कोई छेल छबीला बाकासा करता है कर दो छेल शाइए कर दो जीन कर दोक्या कर दो डिए जाइए भा जुड़ एक, एक जीन कर दो है लुड़ भाटो ड़ाट जांज एक अशलाए लोगे नम दुरे नमरे नम साजन है यूँ लागे तेरा नम लेके जूरे तेरा ले जागे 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 रात मेरे जाजू बरी बात तेरी ने दिना बैठी रहों मेठे मेठे सपने सजाए चापी चापी रात मेरे जाजू बरी बात तेरी ने दिनाए बैठी रहों मेठे मेठे सपने सजाए मन मोन पर दे सिया कैसा घजब कर दिया हर नीरा दिल ले गया कोई छेल छबीला भाका सा करतें चर्कातें हैं प्रुटर कि खुटर को लागा प्रुटर को खुटर को अगरे कि अवगर से घुटर को भीना कि प्रुटर को भीना थाटा है ब्रोय में, ब्रोय ओक उने हैं अबस्क आपको थापा, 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 अरे, थापा, सुन तो सही, क्या कर रहा है, बसाना, क्या कर रहा है? हम से नहीं होगा ये सब, बस, जा रहा है वापास, तुमको करना है, अकेले कर लो तुम, अपा, इतने जल्दी में क्यू बुला है, और पैसे चाहिए थिक्या, नहीं सब, तो बात क्या है, अरे, इतना सस्पेंस क्यू बढ़ा रहे हो, अरे, कोहन बनेगा करोर पाती थोड़ सब, सब, वो टाइगर वाला काम हमसे नहीं होगा, सब, वो बागिन पेट से है, सब, तो इसमें तुम्हें क्या परेशानी हो रही है, वो थोड़ी है तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली है, ये पाप हमसे नहीं होगा, सब, पाप, पाप तो तुम्हें लगेगा, अ मुझ टाइगर के बार में सोच रहे हो, अरे बेखुफ यह समझी, तेरी लॉट्री लग गई है, 20 परसंट से 30 परसंट ज्यादा मिलते हैं, प्रेगनेंट टाइगर के लिए और पांच हजार तो अलग मिलेंगे, हाँ, ऐसे मोके को तुम अपने हाथों से जाने दे रहे हो, बहुत सोचने के बाद यह आपको बुला है, साब, यह काम हमसे नहीं होगा, यह रहा आपका एडवांज, नमस्ते, अरे, अरे, दिमाग खराब है, अब क्या करेंगे, घर जाके खेती बाड़ी करेंगे, और क्या, साला सिधार साब से 50,000 रुपय एडवांज भी ले ले ल तु उसके साथ जाएगा यह मेरे साथ जाएगा, नहीं नहीं तुम्हार साथ जाएगा, तो चलना, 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 इस अब अंगरी जी दवाई सेथ के लिए ठीक नहीं होता है, मालूम, जड़ी बूटी बावद अच्ची चीज है, हम ले आएंगे और, ठीक है, ठीक है, पैसो का इंतिजाम नहीं हुआ क्या, इंतिजाम, छे साथ दिन में हो जाएगा, अच्छे अच्छे, वैसे तो मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मामुली सब उखार है, दो दिन में ठीक हो जाएगा, और देखो, हमें अस्पताल मत ले जाना, ओप्रेशन के लिए, हमें बहुत ट लगता है, रामु काका, ओ रामु काका, अरे बाहर तो आओ, का बात है, काई गला खेंच रही है, खेंच नी रही हूँ, पूछ रही हूँ, कागी को अस्पताल से वापिस क्यू लेकर आए, अरे ओ, डाक्टर बोला ठीक है, जब ले जाओ, ले आए, ठीक है भी, दवाई अरे जूट मत बोलो काका, तुमने उस एजन्ट का काम छोड़ दिया ना, काम, हम समझें नहीं, क्या बोल रहे हूँ, लोया जी, सब पता है मुझे, लोया जी ने सब बता दिया है, अपनी बीमार बीबी को छोड़, उस बाग को बचाने जाओगे क्या, गरीब आदमी का ना जजबात होता है, ना इलाज, हम जैसा लोग इस धर्ती पर सिरफ दुख छिलने के लिए पैदा होता है, इस उझेल रहे हैं, लेकिन एक बात ताय है, कि इस जनम में वापस मुड़कर उजुरूम की दुनिया में नहीं जाएंगे, बस, हाँ, हलो, हाँ, OK, OK, हाँ, अवलो कल जाएंगे, अब्याद के लिए, दियो फूए यह, अभी हमें वार्लस पर एक इंफोपेशन मिली है, ते इकाला एरिया में बुल्दावर का शिकार वाएंगे, वाट? आज डूटे पे कौन था ये दोनों सर ठीक है कारकुस को पोस्माटर्ग ले बेज दो और कल तक सारे केस के रपोर्ट मेरे टेबल में पहुंचाना जी ठीक है सर और तुम लों भी मेरे ओफिस पहुंचाना sir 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 no question please sorry sir i was one question sir प्रिफ्टर हुआ मैं नियुका रचिह दर्फॉट? सब्सक्राइब हां हलो यह सर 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 केस की डेपर्ट रेपर्ट भोंजाएगी सर सर पर उनका शस्पंशन सर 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 रे डेट रेग्ट उन्म कर वंर उन्म सर सर सर, ओके सर Department का रूल आप लोगों को मालूम है ओपर से भी प्रशर है अब ए मामला मेरे हाथ से निकल चुका है आप दोनों को सस्पन करने का ओर्डर मिल चुके है इंक्योरी के बाद ही अब हम कुछ कर सकते है आज तक किसी ने हमारी इमानदारी पर उंगली तक नहीं उठाई है हमारा काम ही हमारा भगवान है और जंगल के बारे में तो आप जानते ही हैं न साथ कि नजाने कौन कब कहां से आ जाए और इस पर Department का पूरा कंट्रोल तो है ही नहीं न साहथ रूल तो लेकिन रूले उसको हम तुम बिदल नहीं सकते नहीं साहब नहीं साहब हमारे हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं साहब आहा साहब पूरे घर की सिम्मेदारी हम पर है साहब ऐसा मत करिए साहब ऐसा मत करिए साहब हमने जिन्दगी में कभी भी एक बार भी फिजूल की छुट्टी नहीं लिए साहब साहब कुछ तो करिए अभी आप लोग जाएए मैं इस मामले में कुछ नहीं कर सकता कैमरा ओन है ना गुडपू रेंज में हुआ गुलदार के अवेज शिकार के मामले में आपको ड्यूटी से सस्पेंड किया है इस पर अब क्या कहना चाहेंगे क्या बताए मैडम पूरा डिपार्टमेंट जानता है कि हम बेकसूर है अकसर हम लोगों के साथ ऐसा ही होता है इस पर हमारा बस नहीं है मैडम लेकिन एक फॉरेस्टर होने के नाते जंगल को किसे भी अपरात से बचाने की जिम्मेदारी आपकी ही बनती है एक फॉरेस्टर के उपर कई तरह की जिम्मेदारियां होती है बहुत सारे काम होते हैं हमारे पास जैसे जंगल की सुरक्षा, वनिजीवों की सुरक्षा, नार्कोटेक्स और पुलिस डिपार्टमेंट की तरह हमारे विभाग में क्राइम ब्रांच, ट्रैफिक कंट्रोल, लॉय और और वगेरा के लिए ब्रांचेज नहीं है मैडम घर से दूर, इंसानों से दूर, किस तरह से वो जंगल की निग्रानी और रक्षा कर पाता है, ये कोई नहीं जानता एक अकेला गाड, घने जंगलों के बीच, कभी बंदूक, कभी सिर्फ एक लाठी के सहारे, पूरे जंगल की रखवाली करता है और अचानक किसी के किये गए अपराद की वज़य से उसे नौकरी से बर्खास्त कर दिया जाता है फिर भी हम, खराब मौसम में, खतरनाक जानवरों और जंगल माफिया जैसी चुनोतियों का सामना पूरी बहादुरी से कर रहे हैं मैडम क्या आपको कोई शक है कि इस अवेज शिकार के पीछे किसका हाथ है कोई भी हो सकता है मैडम साइकरों लोग हैं जो इस काम से अपना पेट पाल रहे हैं मैडम मंद कर, बंद करिये थापस आप एक मिनिट, थापस आप एक मिनिट चुप रहे हैं आप इस तरह कैमरा लेकर दुखते सवाल पूछकर गरीब आदमी की बज़ती कर रहे हैं आप हमारी मजबूरियों का वाइदा उठाकर पैसा कमाने आई हैं आप नहीं, माफ करना, मेरा मक्सीद ये नहीं था मैं तो बस बेसिक इंफिरमेशन ले रही थी, I'm sorry घर में हमारा बीवी बच्चा बीमार है, खाने के लिए दाना नहीं, चारों तरह मुसीवत है लेकिन फिर भी हम ये काम नहीं कर रहे हैं लेकिन जिन्दा है, और हमारे साथ साथ आप भी भगवान से प्रात्ना कीजिए कि दुबारा वो हालत पैदा ना हो जाए, कि हमको दुबारा मजबूरन वो काम करना पड़े नमस्कार लोग, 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 लोग जलाने की लगडिका परमीटे ए? साभ, रहने दीजेना? पैसे जटेँ, जेल में डाल दूगा चल चल ज़ चल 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 जाले उदर चल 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 सर गड़ी उंद लगो सुन्योता सर मिरी बात्तल लगा सर कि रदिए भाल? है कि रभा भाल? कि रьяन कि रा भाल? कि राय कि रहीं cleaning झाल झाल आजाए झाल हमारी परमपरा में एक विश्वास है कि जब कोई इनसान किसी घने जंगल के बीच किसी मुसीबत में फ़स जाता है और बाग को याद करता है तो वो बाग उसकी मदद के लिए जरूर आता है हरे जुदू, हरे बाद, हरे बाद द्धाप, हरे थापा, कहा है, कहा हुआ तेरी आपे कहानत बहुत लाजुक अड़िया जल्डिया जाए चतुर जी, चतुर जी तरवाज़ाइड वह जो बुल गीता का तभियत खड़ाब हो गाड़ी चाहिए होगा अस्पाताल जानाए आई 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 यद्धी चलो जट्दी चलो काका चल्दी चलो काका आप ऑफिस से पड़्ची बनवा कराईए और आप बाहर जाईए जे का बोल रहे हैं काका डॉक्टर साब ने कहा कि काकी क्यालत बहुत बुरी है आज यह उप्रेशन करना पड़ेगा और आप एसो का इंतिजाम जल्दी कर लो काका अब हम क्या करेंगे ठीक है हम करते हैं तिजाम अगर तुम दोनों से ये काम नहीं हो पाएगा तो मेरे पैसे वापिस कर दो अबे उल्लू समझ रखा है क्या तेरा ब्राड ग्रूप क्या है ओ पोजिटिव और तेरा साब पिछले महीं ने चेक करवाय था तो ओ पॉजिटिव था अबे तुम दोनों एक ही मा के अउलाद हो ने ने साब ये तो मेरा प्रोसी है अच्छा अब बात समझ में आई वैसे हम इंसानों की किड़नी भी बेशते हैं अगर मेरे पैसे वापस नहीं दिये तो दोनों की किड़नी गिरवी रख दूंगा पैसे लाना किड़नी ले जाना है अगर तुम अपनी किड़नी गिरवी रखने के लिए तैयार हो तो मैं भी तैयार हो एक रादू क्या कुछ भी बोलता है हेलो हां हेलो हां हम थापा बोल रहा है हां बोल थापा आप पैसो का इंतिजाम करिए हम माल पहुंचा देंगे क्या कुछ खबरी है हो जाएगा दो दिन में दो दिन में माल ने जाएगे दो दिन में किड्नी प्यारे बच गई प्यारे बच गई यह आपमी के अंदर कितनी किड्नी होती है दो दो और यह किड्नी होती का है यहां पर माथे में अरे श्रफ क्योंत purity क्योंत्त इजित झाल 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 हेलो हाँ थापा बोल रहा है हाँ तैयार है दो बजे माड़ा चोकी तेकर तेकर तापार! तापार! तापार, हीगाई! तापार! प्याप्ट प्याज़ चर्दों आज़ प्याप्ट प्याप्ट आगके हमाल एले एले वेकि हमाल जहम उšिक हुई आवाद हंपिल हमचिल हंपिल हंपिल पांपट हंपिल उुद हंपिल कि सीधे सीधे बताओ कौन-कौन इसके फीचे तुम्हें मालूम है इस गल्ती के कारण कितने साल के लिए जल जाना पड़ेगा हमें कुछी नहीं बता साब हम तो सिर्फ एजेंट हैं हमें तो माल एक जगे से दूसरी का पुछाने का वो मिलता है क्या मोलते हैं उसको अपर ब आलए ऑर जिलिवर बी तो हम कहां से इन वॉल्ल हो गें हमने कुछ नहीं किया साब हां तुमने सहीका पर कहानी में एक चोटा से टूस्टत्य है याली पिच्चर भी भाकी है कि थीच्चर वाई हां सहीका फोनो ज़रूर किया लेकिन उसने टाइगर को मारा नहीं बल्कि तुम लोगों को उल्लू बनाया समझ में आया इस बार उसने जाल जरूर बिचाया लेकिन उसने टाइगर को मारा नहीं बल्कि तुम लोगों को फसा दिया यदे के बच्चो एमास टाइगर का नहीं है बकरी कह है और इसकिन नकली है साविय रुपिया एन लोगों ने हमको तिया साश साश बता तुमारा लीडर का नाम क्या है नई तो नकली सकिन हटा के असली सकिन डाल के तुम दोनों को साथ साल के लिए जेल रिशूँगा कोई information मिली? कोई सुराग वगेरा? सर लेकिन उसके location का पता लगाना इतना असान नहीं है और हमारे पास कोई रास्ता भी नहीं है वो कब कहां क्या कर बैठे कोई यकीन नहीं और सर इस location में अगर वो हमारे आखों के सामने से धूल जोंकर भी निकल गया तो हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे और सर हमारे पास उस तक पहुंचने का कोई रास्ता भी नहीं है और वैसे भी सर उस तक पहुंचने के लिए हमारे पास कोई सुराग नहीं है उसके लिए पहले से ही हम एक जाल बिजा चुके है उस तक पहुंचने के लिए हमारे पास एक आत्मी है चल बे नमस्ते साँ उसे तुम लो जाओ गंडूरी तुने कभी सोचा मैं अब तक तुझे क्यों कोट में नहीं भेजा कम से कम तीन से साथ साल तक तु जेल के सलाहों के पीछे हो सकता है पर कुद को बदलने के लिए मैं तुझे एक और मौका दूँगा मैंने बहुत इंदसार किया कि तू सुधर जाए अब तू बता तू क्या चुना चाहता है सफेद या काला अच्छा या बुरा खुदा या शेतान इमानदार या बेमान मैं समझा नहीं साब अब तु मेरी मदद करो सिधार को पकड़ने के लिए और उसकी एक-एक पल की कबर दे दो और उसके बदले में मैं तुम्हें आसाद कर रहा हूँ इस चुर्म के दुनिया से साब साब ये काम हम मजबूरी में करते है लेकिन लेकिन साब आप आप मेरी जिन्दगी में भगवान की तरह आए है आप मुझे एक बार इस दलदल से निकाल दीजे मैं आपका जिन्दगी भरा भारी रहूँगा साब आप जो कहिंगे मैं करूँगा मैं आपके लिए कुछ भी करने के लिए तयारू साब बस आप आपने हाथ हमेशा मेरे पे रखिएगा उस साले से दार्थ को रंगे हाथों पकड़ कर अगर आपके कदमों में न डाला तो मेरा नम खंडूरी नहीं वेडिया खंडूरी बढ़िया अब तुम्हे एक आसात पंचियो उठो और जुर्म की दुनिया में फेल जाओ और उधर की सारी खबरें मुझे ला कर दो अबै खंडूरी जेल से कब निकला अरे निकला क्या साब हमें कौन निकालेगा वो जमानत पे छूटा हूं साब और जमानत पे छूटते सीधे आपके पास आया हूं हमारे लिए कौन सी खबर लाया है तूँ खबर क्या सार साब वो आप थोड़ा साधन रहिएगा क्योंकि पूलिस और डियाफो ने आपके खिलाफ पूरा जाल बिशार रखा है आप अपना तान तोड़ा लेकर कहीं और चले जाएए महा कसम नहीं तो डियाफो आपको छोड़ेगा नी वो तो ठीक है पर तु ये बता कि तुझे ये इंफॉर्मेशन कैसे मिली कुछ लोग जेल में आपस में बाते कर रहे थे मैंने अपने कानों से सुन ली वो महा कसम आप ही का नाम ले रहे थे हम तूने सुनां पहले तो ये बता कि तुझे मेरे इस अच्ड़े के बारे में कैसे पता चला है मैं सिदार साब पिफली बारी तो आपratos कि वह ओओ खंडर में मिलेंगे औरे कहां अपने ये vendor में अउट्डा बना लिया अपना अजभ प्रेम की गजब कहानी और खंडूरी, कब से चल रहा है तेरा ये पुलिस प्रेम? कैसी बाते बाते कर रह đang है, साब आप, मैं कहां किस से प्रेम? सुनने से ही पता चलता है कि तू पुलिस का आद्मी बन गए है, कुत्ते. आप गलत समझ रहे हैं, साब मैं पुलिस का आद्मी कहां से. तेरे ये कपकपाते होंट, दोखेबाज आँखें और माते का पसीना साब साब बता रहा है कि तू पुलिस का जासूस बन गया चोर चोर नहीं बन पाया तो पुलिस का जासूस बन गया नहीं साब मैं एक चोर को फसाने के लिए दूसरे चोर का साहरा एक शेर को फसाने के लिए बकरी का सहरा लेकिन हम वो शेर नहीं है जो बकरी को देखकर पिंजिरे में फस जाएं समझे वह सनो ये अकेले नहीं आया होगा इसके साथ जरूर कोई होगा मालुम करो हड्डियां तोड़ना सालों की ब chili प्रहरर cuidado को दोडुम प्रभे तूरर worrying शोड़ना सेमा शेर में फ्रफटत HE के लड़को ही वहर च। कर दे ुर्भबर। क्रल्भबर खिर्णे बर्स एफ्लिष्केरश्पत उस्सः कर दूर में बरूर सेक्षत से है theoretically कर दोसी जार में में बरूबरा को पुर्तली कमछोती पपे टो कि मやा खंद कॉंपला जिसाती तरी ट давно कि अख्योत रहा हुआ नहीता जदге! हुँ अजय हुँ एलाई नच्याहु एलाई नच्याह्झ एलाई नच्याहु एलेगव हो एता रह्या कर लो कर दो कर दो कर दो काका पैसों का इंतिजाम हुआ क्या काका गीता के साथ कोन है जल्दी आओ तुम्हारे परिजित की तबित खराब हो रही है पैसों का इंतिजाम हो गया तुम्हारा गीता की तबित बहुत खराब हो रही है डॉक्टर साथ उस्ते शुद साथ चंदामत करोदावा, बईसोंगा इंदलसम डिपर्मेंट करदी आए, सरजरी आजी हो जाए साब आखेकन, साक्षाद भगवार का रूप लेकर रहा है साब अरे अरे मुझे शर्मना मत करोड़ा, बेटेट, बेटेट, बेटेट आपसो इन टीविय के पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ पहचाना आपने, यह वागिन और उसके पच्चे, जो सिर्फ आपकी विज़े स्याथ जिन्दा है ऐसा करके आप शिकारियों के लिए एक मिसाल बन गए हो क्या आपको लगता है कि जो फैसला आपने जिन्दगी में लिया है, दूसरे शिकारिय भी कुछ ऐसा ही करेंगे? बात यह नहीं है मैडम कि दूसरे शिकारिया इसा करेंगे या नहीं असल बात है भूक और गरीबी यहां आसपास हजारों परिवार ऐसे रहते हैं जिनको दो वक्त भी खाने के लिए रोटी नसिब नहीं होती मजबूरन उनको शिकार करना पड़ता है भूक और गरीबी इंसान से उसप करा लेती है जो आपकी भाशा में जिसको पाप और जुरुम कहा जाता है तीन दिन से आपका बच्चा आपके घर में बीमार हो, भूका हो तो आपको बाग और जंगल बचाने की समझ नहीं होती पेट की आग बुझाने की समझ आते है जब तक इन परिवारों को रोटी और कपड़ा जैसी आम जरूरते मोहिया नहीं होती है तब तक ये लोग शिकार करते रहेंगे इबात पके और बहुत जल्दी हम उदीन भी देख लेंगे जब इस दुनिया से बेश की इमती जानवर और जंगल खत्म हो जाएंगे एक सवाल मेडम हम पूछें आपसे सुना है सहम बहुत पैसा है एक एक आग दी महाँ पर एक टाइम में दो-दो हजार रुपय का खाना खा जाता है उदो हजार में यहाँ एक परिवार महिनों महिनों पल सकता है ऐसा कहे होता है मैडम सायद सवाल थोड़ा खंभीर हो गया माफ किजिए भूक और बेबसी इनसान को जानवर से भी बत्तर बना देती है पर आज मैंने एक छोटी सी किरन देखी है वो किरन जो हमें लालच के अंधेरे से निकाल कर मानफता के उजाले की ओर ले जाएगी थापा की इमानदारी और विक्रम के समझदारी ने आज एक बाग की जान बचा ली मेरा विश्वास और भी बढ़ गया है ये देख कर कि किस तरह फॉरस्ट डिपार्टमेंट और जंगल में रहने वाले इन आदिवासियों ने साथ मिलकर एक बाग की जान बचाई है मुझे पूरा विश्वास है कि आगे भी विक्रम जैसे फॉरस्ट ऑफिसर्स और थापा जैसे लोग एक साथ बाग को बचाते रहेंगे अजय बाग गॉर्ण भी पुष्यार्टमेंट और प्रोवासियों अज़ विक्रम जैसे लोग्ज एक साथ झाई बच्रिण श। टाय कि चैंट औरoca कि हबो इस देश्टटिर criminals बाय कि अओंट गेंटें में शेश्टिर प्लाम फटन चैंट इन बढ़ कि चैंट मेमरी फ़िक्ट मेमरी फविक्ट बु requesting झाल